स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel की सच्ची खबरों में। कहना चाहूंगा यहां पर आपकी जो उत्तर प्रदेश राज्य में राज्य मंत्री हैं बाल विकास पुष्टाहार विभाग की स्वाती सिंह जी, जी हां, उनकी बातचीत का दरअसल एक आडियो वायरल हुआ है जिसमें वो क्या कह रही हैं उसके बारे में हम आपको बताने वाले। वो सीओ हैं, उनसे वो बात कर रही हैं फोन पर, उसमें कह रही हैं कि ऊपर से आदेश है अंसल पर कोई एफआईआर नहीं लिखा जाएगा। अंसल वगैरह को लेकर के काफी चर्चाओं में बनी हुई है और ये जो पोस्ट है वो अमर उजाला ब्यूरो की तरफ से दरअसल निकाली गई है। आइए इसके बारे में आपको बताते हैं कि आंगनबाड़ी बहनों के विभाग से जुड़ी हुई राज्य मंत्री बाल विकास विभाग की उत्तर प्रदेश की इन दिनों किन परेशानियों से जो है उनका सामना कर रही हैं अपने इस आडियो को लेकर के। यहां पे लिखा है, मंत्री स्वाती सिंह और सीओ कैंट के बीच हुई बातचीत का आडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। अंसल कंपनी के खिलाफ पीजीआई थाने में दर्ज की गई थी जमीन के नाम पर ठगी की एफआईआर। दरअसल एक महिला बेचारी थी या पुरुष कोई भी बेचारा था, आपत्तिकर्ता ने एक दर्ज की थी रिपोर्ट अपनी, वो इसलिए की थी कि उन्होंने ये जो अंसल कंपनी है इसके खिलाफ में दरअसल मामला दर्ज किया गया था। आपको हम पहले पूरी हकीकत बता दें ताकि आप लोग समझ जाएं। तो मामला ऐसा था कि जमीन की ठगी का मामला बताया जा रहा है। जो शिकायतकर्ता बोल सकते हैं, उसने अपनी जमीन खरीदी और जमीन के नाम पर पैसे भी उसने बेचारे जमा कर दिए इस कंपनी को, कंपनी के हाथ में सौंप दिए। लेकिन कंपनी ने ना तो कागजात दिए अभी तक जमीन के, ना ही जो है जमीन वगैरह दी, ना ही वह पैसे वापस दिए। यानी कि पूरा का पूरा मामला ठगी का बताया जा रहा है। और यहां पर जो मंत्री जी ने जो शब्द प्रस्तुत किए उनके हम बात करे हुए वो शब्द आपको दिखाते हैं, यानी कि सुनाते हैं। मैं बता रहा हूं, आप लोग सुनिएगा। पहले मंत्री जी बोले हैं कि हेलो, सीओ साहब ने कहा गुड इवनिंग मैम। तो मंत्री जी ने फिर कहा गुड इवनिंग सीओ साहब, आपने अंसल का कोई एफआईआर लिखा है क्या अंसल पे, ऐसा उन्होंने कहा। तो सीओ ने कहा कि हाँ, एक जो है कनोडिया करके थे, पति पत्नी का मैटर था, उसमें लिखा गया था। तो मंत्री बोले क्यों लिखा आपने, आपको पता नहीं है ऊपर से आदेश है, कोई एफआईआर जो है अभी नहीं लिखा जाएगा, सारे फेक एफआईआर लिखे जा रहे हैं उसके ऊपर, ऐसा बताया जा रहा है। सीओ का कहना है नहीं, वो तो जांच करके लिखी गई है। सीओ ने यह भी कहा कि उसके खिलाफ जो है, उस कंपनी के खिलाफ जांच भी हुई है, तभी वो रिपोर्ट लिखी गई है। लेकिन उन्होंने फिर कहा, मंत्री जी ने फिर कहा कि कौन सी जांच हो गई भाई, कौन सी जांच हो गई, इतना हाई प्रोफाइल केस है, पूरा जांच चल रहा है, आप कौन सी जांच कर रही हैं और चार दिन आए हुए हैं आपको, ऐसा उन्होंने कहा। उस पर सीओ ने कहा नहीं तो पहले से ही एप्लीकेशन है उनका। सीओ का क्या कहना है कि नहीं तो पहले की जो है एप्लीकेशन है ना उसके पांच छह महीने पहले की, ऐसा उन्होंने कुछ कहा। उसके बाद मंत्री जी ने फिर बोला है कि अरे फर्जी है ये सब, खत्म करिए उसको, एक दिन आके बैठ लीजिएगा और अगर यहां पर काम करना है तो ठीक है, मैं गलत काम नहीं बोलती हूं और पता कर लीजिए, ऐसा उन्होंने कुछ कहा है। सीओ ने कहा ठीक है, ऐसा कर करके फोन वगैरह काट दिया गया। तो मंत्री जी के ये कुछ शब्द हैं जिसको अमर उजाला ब्यूरो ने दिखाया है। आपसे कहना चाहूंगा अब इस पोस्ट में पूरा का पूरा क्या लिख करके आ रहा है वो हम आपको बताते हैं ताकि आपके समझ में सब कुछ आ जाए। बताया जा रहा है सीओ साहब आपने अंसल के खिलाफ कोई एफआईआर लिखा है क्या, क्यों लिखा है आपने, आपको पता नहीं है, ऊपर से आदेश है कोई एफआईआर नहीं लिखा जाएगा, सारे फेक एफआईआर लिखे जा रहे हैं। शुक्रवार को सोशल मीडिया पर वायरल यह ऑडियो मंत्री स्वाति सिंह और सीओ कैंट डॉक्टर बीनू सिंह की बातचीत का बताया जा रहा है। ऑडियो में मंत्री स्वाति सिंह अंसल कंपनी के खिलाफ पीजीआई थाने में एफआईआर दर्ज होने पर सीओ कैंट के सवाल जवाब कर रही हैं। वहीं पर कहना है वह सीओ से यह भी कह रही हैं कि अगर यहां काम करना है तो एक दिन आकर बैठ लीजिएगा। और यह वायरल ऑडियो बृहस्पतिवार शाम का बताया जा रहा है। इसके बारे में पुलिस के आला अधिकारी कुछ भी कहने से बच रहे हैं। इस मामले में मंत्री स्वाति सिंह से संपर्क करने का करने पर जो उन्होंने टाल दिया है, यानी कि संपर्क भी नहीं हो रहा है मंत्री स्वाति सिंह जी से, अमर उजाला वालों का कहना है। साथ ही साथ जितने भी अधिकारी हैं और वो भी जो है इस मामले से अपना मुख अलग मोड़ रहे हैं, कुछ भी कहने से इतरा रहे हैं। तो कहना चाहेंगे पुलिस सूत्रों का कहना है कि अंसल कंपनी के खिलाफ बीते दिनों पीजीआई थाने में एक एफआईआर दर्ज कराई गई थी। पीड़ित का आरोप था कि उसने प्लाट के लिए जो है कंपनी से संपर्क किया था और प्लाट खरीदने के लिए निर्धारित रकम जमा की, इसके बाद भी जमीन नहीं दी गई, रुपए भी वापस नहीं मिला और पीड़ित ने केस दर्ज कराया, जिसकी जानकारी पाकर मंत्री स्वाति सिंह ने सीओ से फोन पर बातचीत की और इस प्रकरण को लेकर के बताया जा रहा है और सीओ डॉक्टर वीनू सिंह से बात करने का प्रयास किया गया, लेकिन उन्होंने फोन रिसीव ही नहीं किया। यहां पर उनसे भी बात करने की कोशिश की जा रही है, वही जो आपके सीओ सर हैं तो उनसे भी, वो भी अब फोन नहीं रिसीव कर रहे हैं। यानी कि इस पूरे मैटर पर लिपापोती हो सकता है चल रही हो या कुछ भी माजरा चल रहा हो, अन्यथा जो सच्चाई है उसको सामने रखना चाहिए था। यहां पर काफी सारे सवाल भी उठते हैं लोगों के मन में। सबसे बड़ा जो आज का ये काम है कि इस कंपनी को लेकर के, अगर एक कंपनी है तो इसमें स्वाति सिंह जो बाल विकास पुष्टाहार विभाग की है, उन्होंने सीओ को फोन क्यों किया, सबसे बड़ा सवाल ये यहां पे उठता है। उनको क्या जरूरत थी कि कंपनी के खिलाफ फोन पर जो है इन, उसके खिलाफ कंपनी पर केस है या ना, ना है, ऐसे मैटर में पढ़ने की उनको जरूरत क्या थी। आपका विकास अभियान की बाल विभाग जो है, आपका बाल विकास विभाग, उस पर आपको ध्यान देना चाहिए था, जिसमें आंगनबाड़ी बहनों का काफी समय से न तो पैसा मिल रहा है, ना ही बहनें बेचारी परेशान है, इधर कोई ध्यान नहीं है। पंद्रह सौ जो प्रोत्साहन बढ़ा था उस पर भी किसी का ध्यान नहीं है, लेकिन यहां पर दूसरी जो कंपनी है जहां पर बताया जा रहा है लोगों को ठगा जा रहा है, उस कंपनी के पक्ष में ऐसे शब्द कहना इनको जो है कटघरे में खड़ा करता है। तो यहां पर यह पोस्ट अमर उजाला वालों की तरफ से ये चर्चाएं निकल के आ रही हैं, काफी वीडियो ऑडियो जो है वो वायरल हो चुका है, लेकिन हमने आपको इस पोस्ट की जो सच्चाई है वो दिखाई। अब आगे क्या भी, क्या होता है क्या नहीं होता है वो स्वाति सिंह और इन दोनों लोगों को जो बुलाया जाएगा उसमें जो भी बातें होंगी या इसके जब मामले को लेकर के क्या सोशल मीडिया पर रिएक्शन चल रहा है, बाकी की मीडिया इस पर क्या करेगी और क्या चीजें निकल के आएंगी, आने वाला वक्त बताएगा। वहीं पर कहना चाहूंगा आगे हमारे पास खबर निकल के आ रही है। ये रहा हमारे पास अगला लेटर, जो कि अभी आपने वीडियो देखा था उस बहराइच से था, जहां पर बहनों ने अपनी एकता दिखाई है और उस वीडियो में वो क्या कह रहे थे कि वहां की डीपीओ को जो है हटा करके रहेंगे, ऐसा सब कुछ बताया जा रहा था। तो आइए इसके बारे में हम आपको बताते हैं।
तो उसी के संबंध में कहना चाहूंगा कि दिनांक 28 नवंबर 2019 दिन गुरुवार समय प्रातः 10 बजे बुलाया गया सभी बहनों को बहराइच में उन डीपीओ के खिलाफ में आवाज उठाने के लिए। तो लिखा है, जनपद बहराइच में डीपीओ जीडी यादव द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों एवं बताया जा रहा है मुख्य सेविकाओं के साथ अकड़ भाषा का प्रयोग करने एवं भ्रष्टाचार से में लिप्त होकर के अवैध वसूली, सेवा समाप्ति आदि की धमकी एवं ट्रेनिंग के नाम पर फर्जी बिल बाउचर लगाकर पैसा गमन करना, कार्यकर्तियों के आवश्यक रूप से परेशान करना, स्वीकृत नगर का किराया काफी समय से ना देना, 5 एवं 10 वर्ष पूर्ण कर चुके सेवा के उपरांत भी अधिकांश कार्यकर्तियों व इंक्रीमेंट न लगाना, बकाया पोषाहार ढुलाई भाड़ा न देना, गोद भराई अन्नप्राशन का पैसा कई महीनों से भुगतान न करना एवं जबरन गोद भराई अन्नप्राशन कार्यक्रम आंगनबाड़ियों के पैसों से करवाना तथा विभागीय मोबाइल खराब होने व फटने की दशा में कोई कार्रवाई न करना, बल्कि इन समस्याओं पर इनके बाद बेहूदी बातें करना आदि कारण से इन्हें जनपद बहराइच से हटाने हेतु दिनांक 28 नवंबर 2019 दिन गुरुवार को समय प्रातः 10 बजे से विकास भवन बहराइच में मुख्य द्वार पर विशाल धरना प्रदर्शन का आयोजन किया जाएगा, जिसमें आप सभी बहनों की उपस्थिति अनिवार्य एवं प्रार्थनीय है। संरक्षक हैं हरिकेश सिंह जी, जो अजय त्रिपाठी, ओमकार जायसवाल और जिला संयोजक सुरेश त्रिपाठी, अध्यक्ष हैं सुनीता आर्या और संगीता बहन, यहीं पर महामंत्री माया श्रीवास्तव, कोकिला शर्मा जो आपकी नगर अध्यक्ष हैं और संगीता बहन जो है प्रवक्ता हैं। ऐसे ही यहाँ पे सभी के नाम शायद लिखे हुए हैं। कहना चाहूंगा आप लोगों से उस वीडियो को लेकर के वहां पर इसी तरह की बैठक हुई थी एकता को लेकर के। अब यहाँ पर सभी बहनें जो भी परेशानी झेल रही हैं अन्य अन्य यूनियनों की, उन्होंने मिलकर के एकता दिखाई और अब वो अपने इसको लेकर के आगे आवाज भी लगाएंगी। तो दोस्तों कहना चाहेंगे कि यहाँ पर जो ये एक पोस्ट है जो कि स्वाती सिंह को लेकर के काफी चर्चाओं में है, कहना चाहूंगा ये सारे सवाल आने वाले समय में इनके जवाब आपको देखते हैं क्या निकल के आएंगे। बाकी सच्चाई आप जानते हैं क्या सब कुछ चल रहा है, क्योंकि इतना भी कोई अज्ञानता भरा नहीं है कि आज के समय में इतना सब कुछ हो और लोग समझ ही ना पाए क्या सब चल रहा है। आंगनबाड़ी बहनों की दशा और उनके साथ में जो हो रहा है उसको तो आप देख ही रहे हैं। साथ ही साथ ये जो कंपनियां हैं, जैसे कि आप ये ठगी कर रही हैं जमीनों की, ऐसा बताया जा रहा है, जांच भी हुई, सीओ ने कहा भी बातचीत में, ऑडियो सब कुछ वायरल है। उसके बाद में एक महिला बाल विकास विभाग की मंत्री पद पर रहने वाली स्वाति सिंह राज्य मंत्री होकर के ये दूसरी कंपनी के पक्ष में एक सीईओ को डायरेक्ट फोन करके कैसे सब कुछ कह सकती हैं। इन सब चीजों के जो सवालों के जवाब हैं, मैं नहीं, सोशल मीडिया नहीं तो मीडिया तो अवश्य ढूंढ करके लाएगी और देखते हैं आगे क्या चर्चाओं में आता है। वहीं पर कहना चाहूंगा अच्छा रहता अगर हमारी स्वाति सिंह बहन जो है अपने इन बहनों के दशा पर सोचती और अपने बाल विकास विभाग को लेकर के कुछ अच्छा प्रयास करती तो बहनें उनकी चर्चाओं में रहती। वहीं पर कहना चाहूंगा एक हमारे पास प्रमुख सचिव उत्तर प्रदेश शासन के पत्र संख्या 1080 दिनांक 15/11/2019 के संबंध में डेंगू से बचाव हेतु विभागीय कार्य योजना का लेटर हमारे पास लगा हुआ है। दरअसल डेंगू से बचाव के संबंध में क्या-क्या करना, किस-किस दिन कैसे हिसाब से करना, सब कुछ लिखा है। 18 नवंबर, 19 नवंबर, 20 नवंबर, 22 नवंबर, ऐसे ही आपका 30 नवंबर तक जो भी कार्यक्रम है उन सभी को करना है। आंगनबाड़ी जो केंद्र हैं उनकी संख्या वगैरह भी दी हुई, सब कुछ दिया है। तो वहां पर क्या क्या होगा, गृह भ्रमण वगैरह सब कुछ किस हिसाब से करना। अठारह तारीख को जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता दिवस, उन्नीस तारीख को गृह भ्रमण और बीस तारीख को अन्नप्राशन दिवस, वीएचएसएनडी एवं बाल सुपोषण उत्सव और बाईस नवंबर को ईसीसीई डे वगैरह, तेईस नवंबर को वीएचएसएनडी तथा सैम मैम बच्चों की देखभाल और पच्चीस नवंबर को लाडली दिवस और सत्ताईस नवंबर को वीएचएसएनडी तथा सैम मैम बच्चों की देखभाल और अट्ठाईस नवंबर को गृह भ्रमण, तीस नवंबर को बताया जा रहा है गोद भराई, वीएचएसएनडी तथा गर्भवती धात्री महिलाओं का स्वास्थ्य का परीक्षण, ये सब कुछ चलेगा। और साथ ही नीचे वहीं पर कहना चाहूंगा, नीचे लिखा है समुदाय के समस्त जन सामान्य को फुल जो है आस्तीन के कपड़े बच्चों एवं जो स्वयं को पहनने हेतु प्रेरित करना एवं मच्छरदानी के प्रयोग हेतु व आसपास साफ पानी एकत्र न होने देने हेतु जो है प्रेरित करना एवं साफ सफाई हेतु जागरूकता का अभियान वगैरह चलाना, इसके बारे में आंगनबाड़ी बहनों को काम सौंपे गए हैं और इन सबको बहनें जो है बखूबी करने वाली भी हैं।